नमस्कार दोस्तो आव सीखी चैनल में आपका स्वागत है आज मैं इंगल करर का ये उप्सूरत सा पैटरन लाए हूँ जिसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत जल्दी बनके त्यार होता है आप इसे कार्डिगन में, जैकेट में, कोटी में, जैंट स्वाटर में, हाफ में, फुल में, पच्चो के स्वाटर में चाहे किसी भी मंचाहे प्रजेक्ट में डाल सकते हैं इसे बनाने के लिए चार के multiple फंदे चाहिए तो चलिए फिर अंट से हम डिजाइन बनाते हैं मैं डिजाइन इसी के उपर बनाऊंगी आप इसे पहली लाइन समझें बाडर बनाने के बाद आप सभी फंदे सलाई में दो बार उन लपेटे हुए सीधा बना लें सारे फंदे को हमें दो बार सलाई में उन लपेटे हुए सीधा बना है सारे फंदे सलाई में दो बार उन लपेटे हुए सीधे बने जा चुके हैं इस तरह हमारा पहला लाइन कंप्लीट हुआ अब हम दूसरी लाइन पे आ जाते हैं यह हमारा रॉंग साइड है तो चार फंदे हम ऐसे खोलेंगे दो तीन चार और देखिए पहले दूसरे फंदे को ऐसे उठाएंगे 22 स्लाइ से ऐसे उठाएंगे और इसके अंदर से तीसरे और चौते फंदे को ऐसे निकाल लेंगे इसके अंदर से ऐसे हमने निकाल लिया अब इन दोनों को 22 स्लाइ में चला दीजे और चारो फंदों को उल्टा बुलने एक दो तीन चार इसके बाद फिर नेक्स्ट चार फंदे हम खोलेंगे एक दो तीन चार और पहले दूसरे के नीचे बाद स्लाइ लगाईए और इसके अंदर से इसको उठाईए और ऐसे इसके अंदर से तीसरा चौता फंदा निकाल लेजे फिर इसको बाद स्लाइ में चड़ा लेंगे ऐसे दबाए रखेंगे और चारो फंदों को उल्टा बुलनेंगे देखिए चार फंदों को खुलेंगे 22 लाई को पहले दूसरे फंदे के नीचे ऐसे लगाएंगे और इसको उठा के और तीसरा चौता फंदा इसके अंदर से निकाल लेंगे अब इनको वापस 22 लाई में चड़ा लेजे यहाँ पे ऐसे उंगली लगा लेजे उसके बाद इन चारो फंदों को खुलेंगे छोड़ने पर यह वापस आजएगा इसलिए उंगली लगाए रखिए चारो फंदों को उल्टा बुलनेंगे चार फंदा खुलेंगे पहले दूसरे फंदे को 22 लाई से ऐसे उठाएंगे तीसरे चोथे फंदे को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेंगे फिर इसको बायस लाई में चढ़ाए और यसे उंगली लगा दीजे ताकि यह जो हमने दूसरी साइट किया है यह वापस निकलना जाए तो अब इनको उल्टा बुलनेंगे कर दोस्तक्रा हुआ तो बुलने ले खाल शाएंगे यह जोग बुलने जाएंगे झाल झाल थर्ड रो और सामने से सभी फंदों को दो बार्स लाई में उन लपेटते हुए सीधा बुल लेना है सलाई में उन लपेटते हुए सभी फंदे सीधे बुल लिये गया है और अब ये डिजाइन का चौथा लाइन है तो चार फंदे हम खोलेंगे एक दो तीन चार पहले दूसरे फंदे को उठाएंगे और इसके अंदर से तीसरा चौथा फंदा निकाल लेंगे और चारो को उल्टा बुन लेंगे यानि हमारा दूसरा लाइन चार फंदो को खोलेंगे और पहले दूसरे के अंदर से तीसरा चौथा फंदा निकाल लेंगे और चारो को उल्टा बुन लेंगे चार फंदा खोलेंगे एक दो तीन चार देखिए यही चार फंदे हैं यहां पर और इन ही चार फंदो को दो फंदा उठाएंगे और इसके अंदर से तीसरा चौथा फंदा निकाल लेंगे चारो को उल्टा बुन लेंगे इस तरह चाचार फंदे लेते जाएंगे और पहले उन्हें खोल कर पहले दूसरे के अंदर से तीस्ता चौथा फंदा निकालेंगे और फिर चारों को उल्टा बुलेंगे तो पुरिस लाइन में बस हमें यही करना है चार लाइन का यह दो लाइन का यह रिपीटे डिजाइन है और इन ही दोनों लाइनों को दुराते रहने से डिजाइन बनता चला जाएगा तो देखिए फ्रेंट्स डिजाइन त्यार है चार फंदों का और दो लाइन का डिजाइन है दो लाइन का रिपीटे डिजाइन है देखिए बनाने में आसान और बहुत जल्दी बनके त्यार होता है सामने से यह ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा तो फ्रेंट्स डिजाइन आपके सामने है यदि आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे अपने स्वेटर में बनाईए इसे लाइक कीजे चैनल को सबस्क्राइब कीजे डिजाइन को अपने दोस्तों में अपने रिष्टेदारों में शेयर कीजे पेल आइकन प्रस कीजे ताकि आने वाले वीडियो का नाटिफिकेशन आपको मिल सके वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद